गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज की इस ऑनलाइन क्लास में हम लोग देखने वाले हैं Lesson-11. Lesson-11 में हमने पार्ट 1 और Part-3 में इसके सभी रीडिंग पोर्शन को, सभी रीडिंग पोर्शन को हम लोगों ने स्टडी किया है, पढ़ा है काफ़ी अच्छे से, राइट। तो आज जो ये Part-3 है, इस Part-3 में आपको सबसे पहले क्या करना है, ये जो वर्ड मीनिंग यहाँ पे दिया हुआ है, ये सभी वर्ड मीनिंग को आप जहाँ पे वर्ड मीनिंग लिखे होंगे, जहाँ मैं और भी वर्ड मीनिंग आपको पीडीएफ से भेजा था, वो सभी वर्ड मीनिंग को आप वहाँ पे लिखेंगे, ये सभी वर्ड मीनिंग को, राइट। अब रीडिंग कंप्रीहेंशन में हम लोग बातचीत करते हैं, तो सबसे पहले आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन है। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन ये आपको किस चीज़ के माध्यम से, पीडीएफ के माध्यम से आप तक पहुँच चुका होगा, राइट। तो यहाँ पे देखिए वोकेबुलरी में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि वोकैब में क्या चीज़ करना है। तो यहाँ पे देखो आप लिखा हुआ है put the words given in the list word meaning in order in which you find them in the dictionary, है ना। तो कह रहा है कि put the words in the in the in the list of word meaning, है ना, in the order in which you find them in the dictionary. कह रहा है कि आ, दिए गए शब्दों के अर्थ के सूची के अनुसार, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे देखो बता दे रहा हूँ यहाँ पे कि आपको किस तरह से आपको इसको करना है, शब्दकोश में, अ, मतलब उसको जमाना है। तो यहाँ पे, अ, जैसे यहाँ पे तो नहीं है, राइट। यहाँ पे इस पीडीएफ में जो है यहाँ पे वर्ड नहीं है, लेकिन मैं बता दे रहा हूँ कि अगर वर्ड्स रहें तो किस तरह से आपको डिक्शनरी के अनुसार कैसे सजा सकते हैं। जैसे आप देखे होंगे कि सबसे पहले ए लेटर वाले वर्ड रहते हैं डिक्शनरी में, फिर बी वाले रहते हैं, फिर सी वाले रहते हैं, फिर डी वाले रहते हैं, है ना। अगर ये बने तो ठीक, नहीं बनेगा तो आप हमें, अ, कमेंट कर देना कि सर ये, या फिर डाउट अपना पूछ लेना कि सर ये इस लेसन का, Lesson-11 का वोकेबुलरी का, है ना, लेसन, अ, वोकेबुलरी का फर्स्ट वाला नहीं हो रहा है। तो फिर भी मैं समझा देता हूँ। जैसे दो वर्ड मीनिंग है, है ना, तीन बी ए सी के, है ना, और एक वर्ड मीनिंग है बी, अ, अ, एक वर्ड मीनिंग है बी, एक मिनट, बी ए सी के वर्ड मीनिंग है, और एक वर्ड मीनिंग है बी आर ओ के ब्रोक, है ना, और एक वर्ड मीनिंग है बी ए डबल एल। तो देखो अब मैं आपसे ये कहता हूँ कि तीनों वर्ड में से डिक्शनरी के अनुसार कौन वर्ड पहले आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम देखेंगे कि कोई ऐसा, ऐसा वर्ड जो ए से शुरू हुआ हो, तो देखो ये भी बी से शुरू है, ध्यान से देखो, मैं अब कलर थोड़ा सा चेंज करूँगा। देखो ये बी से शुरू है, ये भी बी से शुरू है और ये भी बी से शुरू है, तो ए से तो कोई शुरू नहीं है। अब चलेंगे बी से, बी से तो तीनों शुरू है। तो देखो अब कौन पहले, पहले नंबर पे कौन आएगा, अब इसका डिसीजन। तो देखो बी से बी बी बी, तीनों में बी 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 है। अब हम चलेंगे यहाँ पे ए है, सेकेंड लेटर पे ए है, यहाँ पे आर है और यहाँ पे ए है। तो देखो ये आर कब आता है, ये बहुत एंड में आता है, जब ए बी सी डी हम लोग लिखते हैं तो आर सबसे लास्ट में आता है, तो ये तो नहीं होगा, समझ रहे हैं, ये जो है ये तो नहीं होगा आपका, ये जो है ये, ये वर्ड अभी नहीं आएगा। अब हम देखते हैं इस वाले में और इस वाले वर्ड में, तो देखो ए ए है, तो अभी भी हमें नहीं पता चल-, चलेगा कि ये एक नंबर पे आएगा, ये वर्ड एक नंबर पे आएगा कि ये एक नंबर पे आएगा। तो अब देखते हैं बी ए बी ए, अब दोनों में बी ए बी ए है, बी ए बी ए दोनों में है। अब हमें देखना है कि सी, अब तीसरे लेटर पे चल जाएंगे, सी पहले आता है कि एल पहले आता है। तो देखो ए बी सी, सी पहले आता है तो एक नंबर, पहला नंबर पे ये आएगा, ठीक है। अब इन दोनों में फिर से डिफरेंस करेंगे, इसका पोजीशन हो गया फिक्स, ये पहले नंबर पे आएगा, ठीक है। अब इन दोनों में देखते हैं, ठीक है, तो बी बी है तो बी है, ए है तो यहाँ पे आर है, नहीं जी, तो सेकंड नंबर पे ये वाला होगा क्योंकि ए पहले आता है, आर सबसे लास्ट में आता है, तो ये दूसरे नंबर पे और ये तीसरे नंबर पे आएगा। तो समझ में आया कि किस तरह से डिक्शनरी में किस तरह से हम लोग सजाते हैं, ठीक है। तो एक और एग्जांपल यहाँ पे ले लेते हैं, जैसे आपको मैं बता रहा हूँ, हाँ यहाँ पे बता रहा हूँ ताकि अच्छे से आपको क्लियर हो। जैसे एक एग्जांपल मैं यहाँ पे लेता हूँ, जैसे लिखा हुआ है ए एन टी एंट, ठीक है। और एक और एग्जांपल मैं ले रहा हूँ, जैसे लिखा है B A double L ball, और एक एग्जांपल लिखा हुआ है क्या, butter, B U double T E R butter. तो अब ये तीन एग्जाम्पल हैं, ठीक है। अब तीनों में से बोल रहा है कि डिक्शनरी के अनुसार आप मुझे बताओ कि कौन पहले आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आप ये देखो कि पहला लेटर ए से कोई शुरू है क्या, तो देखो यहाँ पे ये ए से शुरू है, ये एंट वाला, तो सबसे पहला नंबर पे तो यही आएगा, ठीक है, क्योंकि ए बी सी डी से शुरू होती है। अब देखो, अब हम देखेंगे इन दोनों में, इसमें और इसमें, इन दोनों में देखेंगे तो यहाँ पे देखो ये क्या है, बी से शुरू है, तो ये भी बी से शुरू है, तो यहाँ पे हम डिसीजन नहीं ले पाए कि ये सेकंड नंबर पे आएगा कि ये थर्ड नंबर पे आएगा, डिसीजन नहीं ले पाए, ठीक है। तो हमें क्या करना है, बाद वाला देखना है, बी के बाद दूसरा लेटर, तो यहाँ पे ए है और यहाँ पे क्या है, यू है। तो देखो ए बी सी डी में अल्फ़ाबेट में ए पहले आता है और यू बाद में आता है, तो क्या करेंगे, ये सेकंड नंबर पे हो जाएगा और ये थर्ड नंबर पे आएगा। तो उसी तरह से अगर वहाँ पे वोकैबुलरी में अगर दिया रहेगा तो आपको क्या करना है, उसी तरह से आपको उसको अरेंज करना है कि कौन कितने नंबर पे आएगा, ठीक है। तो अब चलिए, अब यहाँ पे देखते हैं हम लोग टू में, ठीक है, वोकैब का किसमें टू में देखते हैं कि किस तरह से यहाँ पे हम लोग सॉल्व करेंगे इसको, ठीक है। Look at the difference in two spelling the words. अब ये स्पेलिंग का डिफरेंस दिया हुआ है, ठीक है। देखो क्या लिखा हुआ है, N E I G S B O U R, है ना, क्या लिखा हुआ है, नाइबोर। और यहाँ भी क्या लिखा हुआ है, N E I G H B O U R, neighbour, है ना। तो दोनों दोनों नाइबोर नाइबोर ही है, लेकिन बस दिक्कत ये है यहाँ पे, यहाँ पे यू आ गया है। ध्यान से मैं आपको यहाँ पे जूम करके बताता हूँ। यहाँ पे देखो आप, ये देखो बी बी ओ, यहाँ पे you extra आ गया है, है ना। तो देखो ये क्या चीज़ का होता है, ये पहला जो होता है ये अमेरिकन होता है, और ये जो बाद वाला जो होता है वो किसका होता है, ये ब्रिटिश का होता है। ये किसका होता है, ब्रिटिश का होता है, ठीक है। ये देखो ब्रिटिश का लिखा हुआ है, ब्रिटिश का, ठीक है। तो याद रखना कि दोनों का उच्चारण तो नाइबर नाइबर ही है, है ना। उच्चारण में भी डिफरेंस होता है, लेकिन वो ज़्यादातर अमेरिकन और रशियन लोग ही, सॉरी ब्रिटिश, ब्रिटिश वाले ही इसको अच्छे से प्रोनाउंसिएशन कर पा कर पाएंगे, क्योंकि हम लोग क्या है, वी आर इंडियंस, है ना। हम लोग उस जिस तरह से हम लोग हिंदी बोल बोल पाते हैं उस तरह से वो लोग हिंदी प्रोनाउंसिएशन नहीं कर पाते हैं। कोई कोई इस चीज़ को लेकर के तुल पकड़ लेते हैं कि आपका प्रोनाउंसिएशन सही नहीं है। तो मैं अमेरिका और ब्रिटिश से नहीं आया हूँ, मतलब मैं इंडियन हूँ और मुझे, मैं परफेक्ट भी नहीं हूँ, मैं ये साफ साफ कहता हूँ। लेकिन फिर भी अगर आपको बहुत ही वो है कि बिल्कुल अमेरिकन और ब्रिटिश और रशियन की तरह इंग्लिश होना चाहिए, तो I am sorry for that, right. तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे ध्यान से देखो आप क्या लिखा हुआ है, now complete the table given below. अब ये अमेरिकन स्पेलिंग लिखा है और ये ब्रिटिश स्पेलिंग लिखा है, ठीक है, ठीक। तो देखो यहाँ पे नाइवर ये सब पहले से किया हुआ है, कलर कलर, ठीक है। अब हमें यहाँ से स्टार्ट करना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे लिखा F A V O U R, देखो यू जुड़ जाता है, है ना। तो यू को इस वाले में क्या करना पड़ेगा, हटाना पड़ेगा। तो F A V O R favour, क्या हो जाएगा, F A V O R favour. यहाँ पे क्या हो जाएगा, F A V O R, U बस ये जो ब्रिटिश का रहता है उसमें यू शामिल हो जाता है। देखो यू शामिल है यहाँ पे, है ना, ये बाकी सब में नहीं है, ठीक है। तो समझ में आया होगा, ठीक है। F O V V O R favour, ठीक है। ये किसका था, अमेरिकन का था, ठीक है। लेबर लिखा है तो L A B O U R, O के बाद यू लगा देना है। तो इसी तरह से सभी को आपको क्या करना है, बनाना है, ठीक है। देखिए तीसरा में क्या लिखा हुआ है आपका, तीसरा में लिखा हुआ है use the following phrases in your sentence. आपको सेंटेंस में ये सब फ्रेजेस को क्या करना है, बनाना है। जैसे लिखा है out of place, out of place मतलब होता है उपयुक्त स्थान पर न होना, Out of place मतलब क्या होता है, सही स्थान पर नहीं होना, जो जिसका जगह था उस स्थान पे नहीं होना, आउट ऑफ प्लेस, राइट। ये फ्रेज में होता है, राइट, ठीक है। इसको फ्रेज हम लोग ये जो यहाँ से यहाँ तक है ये सब फ्रेज बोलते हैं, कम बाई, कीप ऑफ, ये सब। तो इसको क्या करना है हमें, किसमें बनाना है, ये सभी को सेंटेंस में बनाना है। तो चलिए इसका मैं ब-, बताता हूँ। Out of place that means क्या होता है, उपयुक्त स्थान पे न होना। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं all the things, all the things of the house are, are all the, all the, all the things of the house are out of place, out of place, यानी कि घर के जितने भी चीज़ें थी, पी एल ए सी ई है, है ना, घर के जितने भी वस्तुएँ थी वो सभी क्या थी, आउट ऑफ प्लेस थी। Out of place that means समझ में आया क्या होता है, उपयुक्त स्थान पे नहीं था, ठीक है। ये पहला का किया हमने। अब देखें play a joke on, play a joke on यानी कि भद्दा मजाक करना। तो देखो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, है ना, अ, लिख सकते हैं हम लोग कि, अ, अ, ऑन फर्स्ट अप्रैल, क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ऑन फर्स्ट अप्रैल, है ना, on first A P R I L one, on first, on first April, है ना, अ, राम, है ना, on first April Ram, Ram play a joke on, है ना, राम प्ले अ, इस तरह से लिख सकते हैं। ये जो लिखा हुआ है प्ले अ जोक ऑन, यानी कि एक अप्रैल को राम ने बहुत ही भद्दा मजाक किया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कम बाई, कम बाई को क्या लिख सकते हैं, यानी कि कम बाई यानी कि अचानक पाना। तो यहाँ पे लिखेंगे क्या लिख सकते हैं कि हाउ डिड यू, है ना, how did you, how did you come, how did you come by this book, how did you come by this book, है ना, ठीक, इस तरह से हम लोग लिख सकते हैं। और इसका लिख सकते हैं कीप ऑफ का क्या लिख सकते हैं, ओबे, है ना, obey the rule. Keep off that means क्या होता है, सुरक्षित रखना, है ना, सुरक्षित रखना। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि, अ, कीप ऑफ that means सुरक्षित रखना। तो लिख सकते हैं कि please, please, uh, keep off, keep off the medicine, है ना, दवाइयों को सुरक्षित रखें, कृपया दवाइयों को सुरक्षित रखने रखें, ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, ये हो गया। अब चलते हैं ग्रामर पोर्शन में। ग्रामर में क्या करना है, वर्क इन पेयर, है ना। तो देखो वर्क इन पेयर इसमें किस तरह से करना है, लिखा हुआ है ये आपको अपने दोस्तों के साथ मिल करके इसको क्या करना है, इसमें आपको काम करना है। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले लिखा हुआ है कि जोड़ों में कार्य करना है, आप अपने दोस्तों के साथ में या फिर खुद से भी इसको किया जा सकता है। तो यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, मैं थोड़ा सा इसको नीचे कम कर लेता हूँ, जूम आउट कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है look at the flow chart, ये जो फ्लो चार्ट बना हुआ है, है ना, ठीक है, ये फ्लो चार्ट जो बना हुआ है इस चार्ट को आप देखें, ठीक है। You will know how the prepare is made, sorry paper is made, आपको पता चलेगा कि पेपर कैसे बनता है, ठीक है। तो देखो ये फ्लो चार्ट यहाँ पे लिखा हुआ है कि paper is made from tree, है ना। तो मेक का क्या कर दिया है, मेड कर दिया है, ठीक है, ठीक। तो पेपर जो है वो किससे बनता है, ट्री से, पेड़ों से बनता है, ठीक है। तो अब आंसर में हमें यहाँ पे देते जाना है कि किस तरह से ये होता जाएगा। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे स्ट्रिप लिखा है, तो इस जगह पे आपको क्या करना है, स्ट्रिप डालना है। क्या डालना है, वर्ब का तीसरा फॉर्म। यहाँ पे क्या डालना है, वर्ब का तीसरा फॉर्म। जिस तरह से यहाँ मेक है तो मेक का क्या होता है, मेक मेक मेड मेड होता है, है ना। ये वर्ब वन, वर्ब टू और वर्ब थ्री होता है, ठीक है। उसको मैं अच्छे से क्लियर करके बताऊंगा, लेकिन यहाँ पे स्ट्रिप है तो स्ट्रिप का क्या होगा, स्ट्रिप्ड। क्या होगा, स्ट्रिप। तो S T R I double P E D, ये जो स्ट्रिप्ड में लिखा है वो यहाँ पे आपको लिखना है, ठीक है। ये हो गया। अब चलिए आगे देखते हैं। लिख, लिखा हुआ है क्या, grind, G R I N D, है ना। तो ग्रिंड को क्या लिखना है, G R I N D E D, ठीक है, ग्रिंडेड, ठीक है, ये हो गया। अब चलिए आगे कुक, कुक को क्या लिख सकते हैं, कुक का कुक्ड होता है, C double O C K E D, ये डबल ओ है, है ना, C double O C K E D, cooked, ठीक है, यहाँ पे लिख देना है, ठीक। अब चलो आगे, आगे क्या करना है, वॉश लिखा है, वॉश को washed, W A S H E D, washed, ये ई है, ई डी, ठीक है, ये हो गया। और नेक्स्ट इन यहाँ ब्लिंच लिखा हुआ है तो ब्लिंच्ड कर देंगे, बी एल, यहाँ पे देखो B L E A C H E D, bleached, B L E A C H E D, bleached. क्या लिखा हुआ है, बीट, बीट का क्या होगा, beaten, B E A T E N, beaten, है ना, बीट बीट बीटन होता है, ठीक है, वर्ब का तीसरा रूप, ठीक है, ये हो गया यहाँ तक बीटन तक। और देख लेते हैं हम लोग मिक्स, मिक्स का मिक्स्ड लिखेंगे, एम आई एक्स ई डी, तो M I X E D ये कहाँ, यहाँ पे लिखेंगे, है ना।
ठीक। अब देखो यहाँ पे एंड then feed, feed का क्या होगा, fed, F E D, feed, fed, feed मतलब खिलाना, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, फीड फेड फेड होता है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, फेड लिखेंगे, ठीक है। ये हो गया। अब ये हो जाने के बाद अब बी में हमें क्या करना है, बी में क्या करना है वो देखो आप यहाँ पे लिखा हुआ है क्या चीज़, हम्म, बी में लिखा हुआ है यहाँ पे कि pick out the words from the box and complete the sentences given below. जो नीचे में वर्ड लिखा हुआ है, है ना, ये जो वर्ड है इसमें से आपको क्या करना है, सेंटेंस में आपको लिखना है, है ना। Pick out the words from the box, box से वर्ड को निकालिए और कंप्लीट the statement, ये जो स्टेटमेंट है, है ना, ठीक है, उसमें आपको क्या करना है, given below one is done for you, एक को यहाँ पे करके बताया गया है। जैसे देखो the room was and neat as a pin, है ना, ठीक, यहाँ पे इस तरह से बताया गया है। एज का यूज़ करना है, ये देखो as, as plus adjective plus as, फिर से देखो एज और नीट जो है एडजेक्टिव है और ये एज, एज देखो तो क्या एज और बीच में एडजेक्टिव आया, एडजेक्टिव that means कि विशेषता बताने वाला, ठीक है, एडजेक्टिव मतलब विशेषता बताने वाला। रूम कैसा है, एकदम बिल्कुल नीट है। तो देखो एज दो बार आया है, एज एज, तो एज दो बार आना चाहिए हर सेंटेंस में। तो देखो एक एज तो है यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे क्या क्या कर लेना है हमें, बार बार हमें क्या लिखना है, एज एज। अब जैसे इसमें से हमें इसको चुनना होगा क्योंकि पहला के लिए तो ये बन गया, ठीक है, तो एज कोल्ड लिखेंगे, as cold, as cold as, ठीक है, एज कोल्ड एज आइस, ऐसे आई सी ई। ये बाद वाला जो वर्ड है, है ना, यहाँ पे देखो ये जो बाद वाला शुरू में इसको रखना है, है ना, देखो मैं थोड़ा सा इसको यूँ कर लेता हूँ, ठीक। अब यहाँ से देखो ये जो कोल्ड है, कोल्ड को क्या करना है, एज यहाँ पे कोल्ड, फिर एज लिखने के बाद फिर ये जो आइस लिखा है उसको आखिरी में ऐसे लिखना है, एज कोल्ड एज आइस। अगला वाला क्या बनेगा, his hair is as तो लिखा हुआ है, ब्लैक, ब्लैक लिखने के बाद फिर एज लिखेंगे, फिर देखो ब्लैक क्या लिखेंगे, B L A C K, black as लिखने के बाद फिर क्या लिखेंगे, C O A L coal, coal. इस तरह से आपको क्या करना है, ये सभी को यहाँ तक आपको पूरी तरह से इसको क्या करना है, कंप्लीट करना है, राइट। तो इसमें हम क्या देख रहे थे, इसका ही देख रहे थे एज एडजेक्टिव प्लस एडजेक्टिव का, sorry, as as plus adjective plus as, इस तरह से स्ट्रक्चर था। इसमें बेस्ट सारी चीज़ें हम लोग देख रहे थे, राइट। तो ये था आपका पूरी तरह से Lesson-11 का कंप्लीट क-, रीडिंग कंप्रीहेंशन, जो कि काफ़ी अच्छे से हमने इसको डिस्कस किया। आशा करता हूँ कि काफ़ी अच्छे से समझ में आया होगा। आपका होमवर्क रहेगा कि आपको यहाँ तक पूरी तरह से कंप्लीट करके आप भेजें कॉपी को जल्द से जल्द, ताकि जो आपका मार्क्स है उसमें मैं और ऐड कर दूँ, है ना, ठीक है, और मार्क्स मैं ऐड कर दूँ ताकि आपको और अच्छा रिजल्ट मिले, ठीक है। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में एक नई ऊर्जा और एक नए एनर्जी के साथ में, राइट, एक नए लेसन के साथ में, राइट। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।